तो नाइंसाफ़ी यार होने वाली है, ऐसे ही होता आया है यार इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स में हम लड़कों के साथ। नमस्ते, सत श्री अकाल सबको, this is Sahil Gohri और आज बात करेंगे यार nit surat के बारे में। और जिसने भी अभी तक सब्सक्राइब का बटन नहीं दबाया, जल्दी से जल्दी जाके सब्सक्राइब का बटन दबा दो और साथ के साथ बेल आइकन भी दबा देना ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए जैसी मैं वीडियो डालूं यार। और मेरे को पता है 65% ऑफ स्टूडेंट्स जो भी यार मेरी वीडियोस रेगुलरली देख रहे हैं उन्होंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दो यार, चिंता नहीं लेने का, बिल्कुल तुम्हारा भाई यहीं बैठा है। कोई दिक्कत भी हो यार बिल्कुल Instagram पे मैसेज करो, Twitter पे करो यार, मेल भेजो, बिल्कुल यार जल्दी से जल्दी रिप्लाई करूंगा, या फिर comment में लिखो। बस सब्सक्राइब कर दो और वीडियोस देखते रहो यार। तो स्टार्ट करते हैं nit surat के बारे में, जिसका पूरा नाम अगर मैं लूं तो बोलेंगे यार Sardar Vallabh Bhai National Institute of Technology Surat, और इसको शॉर्ट में SVNIT भी बोलते हैं। एस्टेब्लिश्ड हुआ था ये 1961 में। NIRF ranking की बात करूं तो 54 रैंकिंग है, जो कि काफी अच्छी मानी जाती है। अब यार नॉर्मल अपना बात करेंगे मोड्स ऑफ एडमिशन की। मोड्स ऑफ एडमिशन यार बिल्कुल सेम है, सिंपल सा है, आपको जेईई मेंस देना होगा, उसमें अच्छा स्कोर करना होगा और फिर जोसा और सीसाब की काउंसलिंग, जो कि सारे NITs और ट्रिपल ITs में यही प्रोसीजर रहता है। तो आपका यार ये मोड ऑफ एडमिशन हो गया। कोर्सेज की बात करूं तो कोर्सेज भी सिमिलर हैं आपके, chemical engineering, civil engineering, computer science, electrical, electronics और मैकेनिकल इंजीनियरिंग। यहाँ पे आपको 4 ईयर कोर्सेज मिल जाएंगे। इसके साथ साथ आपको इंटीग्रेटेड 5 ईयर कोर्सेज में एमएससी कोर्स मिलेगा यार, जो आपको 3 सब्जेक्ट केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और फिजिक्स में मिलेगा। इसके लिए मैं आपको एक चीज बोल दूं, अगर आपका इन सब्जेक्ट्स में यार प्रॉपर इंटरेस्ट है तभी आप ये सब्जेक्ट चूज करना, नहीं तो आपको थोड़ी यार प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि ये कोर्सेज यार बिल्कुल डीप में रहता है बिल्कुल सब्जेक्ट, तो आपको यार प्रॉब्लम ना हो बाद में। इस वजह से यार तभी चूज करना अगर आपका प्रॉपर इंटरेस्ट है इस पूरे कोर्स में। कोर्सेज हमने देख लिए, अब देखते हैं सीट मैट्रिक्स क्या है। हम मोस्टली यार आपके 4 ईयर कोर्सेज की सीट मैट्रिक्स वगैरह सब कुछ देखेंगे, 5 ईयर कोर्सेज की इतनी हम बात नहीं करेंगे। अगर हम सीट मैट्रिक्स देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हो गुजरात स्टूडेंट्स के लिए कितनी सीट्स हैं और अदर देन गुजरात स्टूडेंट्स के लिए कितनी सीट्स हैं। इसका यार स्क्रीनशॉट ले लेना, नहीं तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो चेकआउट कर सकते हो। और अब मूव करते हैं आपकी कट ऑफ पे। तो कट ऑफ यार मैंने आपको बता ही दिया, आपको काफी अच्छा स्कोर करना पड़ेगा। अगर हम देखें यहाँ पे कट ऑफ कंप्यूटर साइंस की तो होम स्टेट के लिए जाती है 6425 और आउटसाइड स्टेट के लिए जाती है 6325। तो ज्यादा डिफरेंस यहाँ पे नहीं है आपका। अगर हम देखें इलेक्ट्रिकल की तो यार होम स्टेट के लिए जाएगी 20,453 और वही यार आउटसाइड स्टेट के लिए जाएगी 13,956। यहाँ पे यार बहुत ज्यादा डिफरेंस है, तो काफी ज्यादा रिलैक्सेशन मिल जाती है होम स्टेट वालों को बहुत स्ट्रीम्स में। तो ये कट ऑफ के लिए भी आप यार स्क्रीनशॉट ले लेना, ज्यादा डिस्कस नहीं करते हैं, बोरिंग पार्ट है, थोड़ा आगे चलते हैं। placements की अब बात करेंगे जो कि यार बहुत ज्यादा मेन चीज होती है, हर एक स्टूडेंट इसी चीज के बारे में देखता है यार कि कॉलेज का प्लेसमेंट कैसा है, उसका यार रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट उसको मिलेगा, जो वो 15 लाख रुपए यार लगाने वाला है अपना पूरा 4 साल में, उसका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट कैसा मिलने वाला है। तो हाईएस्ट पैकेज की अगर हम यहाँ बात करें तो 39.5 एलपीए गया था लास्ट ईयर, ये सारे लास्ट ईयर के स्टार्ट्स है 2019 के। एवरेज पैकेज की बात करूं तो 7 टू 8 एलपीए इजीली लग जाता है। अगर यहाँ पे सीएससी की बात करूं, सिर्फ ओनली सीएससी एवरेज, तो वो जाता है 11-12 के अराउंड। नेक्स्ट पॉइंट पे आए तो यहाँ पे जो आपको सेफेस्ट पॉइंटर चाहिए होगा ताकि आप सारी कंपनीज के लिए बैठ सको, तो वो रहेगा 8 प्लस सीजीपीए, उतना मेंटेन करके रखना आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा। अब हम देखते हैं परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट प्लेस्ड जो रहता है 80%, बट इस केस में हम सारे यार कंसीडर कर रहे हैं सारी ब्रांचेस को, बट अगर हम सिर्फ सीएससी की बात करूं वो रहता है 95%। और यार ये जो ओवरऑल आपका परसेंटेज डिक्रीज आता है वो भी आता है मेनली सिविल ब्रांच के लिए, उसमें यार बहुत ज्यादा आपके परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट प्लेस्ड कम होता है। आगे मैं आपको स्टार्ट्स दिखाऊंगा तो वहां पे आप देख लेना। इंटर्नशिप की बात करूं तो इंटर्नशिप भी आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी, कंपनीज वगैरह विजिट करती हैं इंटर्नशिप के लिए, और पीपीओ का यार आपको पता ही होगा अभी तक। नेक्स्ट अब कंपनीज की बात करें तो यहाँ पे कंपनीज जो आती हैं Amazon, Microsoft, D Shaw, Cisco, Samsung, Oracle, HSBC, Paytm, Maruti Suzuki, ये यहाँ के मेजर रिक्रूटर्स हैं जो कि काफी अच्छा पैकेज देते हैं। ये यार बात होगी यार आपकी ब्रीफ में placements की।
आगे बढ़ने से पहले अगर आपने यार वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो लाइक कर दो, comment कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं आपके लिए ऐसी ही और बढ़िया कॉलेज रिव्यूज लाता रहूंगा।
अब मूव ऑन करते हैं स्टैट्स पे, मैं आपको दिखाता हूं स्टैट्स क्या हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले मैक्सिमम पैकेज हर एक ब्रांच में क्या जाता है। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो आपका मैक्सिमम पैकेज गया कंप्यूटर साइंस से 39.5 एलपीए, उसके बाद इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका 12 एलपीए मैक्सिमम पैकेज है, सिविल में देखें तो 9.6 है, केमिकल में 7.95 और मैकेनिकल में 10.10। तो ये आपके मैक्सिमम पैकेजेस हो गए। अब एवरेज पैकेज की बात करूं तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। एवरेज जैसे मैंने आपको बताया कंप्यूटर साइंस का यार बहुत अच्छा पैकेज रहता है, 11.22 यहाँ पे दे रखा है। और फिर बाकी सारे ब्रांचेस का भी आप एवरेज देख सकते हो, यहाँ पे स्क्रीनशॉट वगैरह ले लेना, नहीं तो यार पीडीएफ वगैरह डिस्क्रिप्शन में है, वो आप चेकआउट कर सकते हो। अब देखते हैं परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट प्लेस्ड कितने होते हैं। यहाँ पे यार आप देखोगे टोटल स्टूडेंट्स कितने थे, फिर एलिजिबल कितने थे और प्लेस्ड कितने हुए, ये दिखा रखा है आपका ब्लू, ऑरेंज और ग्रे से। अगर हम देखें केमिकल में तो 80 स्टूडेंट टोटल थे, एलिजिबल 76 थे और प्लेस हुए 57।
और यहीं पे अगर हम सिविल में देखते हैं तो 88 टोटल स्टूडेंट्स थे, 85 एलिजिबल थे और प्लेस्ड हुए 42। तो अराउंड आपका यार 50% स्टूडेंट ही सिर्फ प्लेस हुए। तो यहाँ पे आपका total percentage of student place पे काफी ज्यादा फर्क पड़ता है। कंप्यूटर साइंस की बात करें तो आप देख पाओगे यहाँ पे 100 टोटल स्टूडेंट, 98 एलिजिबल, 93 प्लेस, तो यार अप्रॉक्स आपका 95 परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट प्लेस्ड हो गए। तो बाकी सारे ब्रांचेस को भी आप यार देख सकते हो सिमिलरली, और बाकी सारे ब्रांचेस का यार फिर भी स्टार्ट ठीक है, सिविल का बहुत ज्यादा कम है ये, और कम इस वजह से है क्योंकि यार आपकी कोर कंपनी सिविल ब्रांच के लिए काफी कम आती है, तो वो बच्चे प्लेस नहीं हो पाते हैं। और फिर नेक्स्ट स्लाइड में आप यहाँ पे देख भी सकते हो परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट प्लेस्ड कितना रहता है हर एक ब्रांच में। और यहाँ पे आप देखोगे सिविल ब्रांच में बहुत ज्यादा कम है 49.41%, और वहीं आपका कंप्यूटर इंजीनियरिंग में 94.90 परसेंटेज है, जो कि काफी अच्छा परसेंटेज है। तो ये सारी बातें होगी placements की, ये सारे आपको स्टैट्स दिखा दिए जिससे आपको यार पता लग गया होगा कि इस कॉलेज की प्लेसमेंट कैसी जाती है, आपके लिए कॉलेज अच्छा है कि नहीं है, आपको कैसा रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट मिलने वाला है। तो ये सारी डिस्कशन कर ली है प्लेसमेंट के बारे में। अब हम बातें करेंगे यार Infrastructure, आपका फीस स्ट्रक्चर कैसा है, स्कॉलरशिप क्या प्रोवाइड करवाई जाती है, hostel कैसा है और बाकी फेस्ट वगैरह। सबसे पहले बात करते हैं आपका Infrastructure कैसा है। तो Infrastructure की बात करें, सबसे पहला पॉइंट है आपका 250 एकर्स में यहाँ स्प्रेड है आपका कैंपस, तो आपको बहुत बड़ा कैंपस मिलने वाला है। और नेक्स्ट पॉइंट है आपका लैब्स, क्लासेस, लाइब्रेरीज बहुत ज्यादा अच्छी मेंटेन रहती हैं, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, बहुत ज्यादा स्पेशियस चीजें आ रही है। इसके बाद सेंट्रल लाइब्रेरी और डिजिटल लाइब्रेरी भी आपको मिल जाएगी, जिसका टाइमिंग रहता है 9 A M to 8 P M के बीच में, तो यार आप उसका फायदा भी उठा सकते हो। इसके अलावा सेंट्रल कंप्यूटर सेंटर भी है जो बहुत ज्यादा फायदेमंद होगा फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स को। अगर उनके पास लैपटॉप वगैरह नहीं है तो यहाँ जाकर आपका कंप्यूटर यूजेज कर सकते हैं। अगर उनको कोडिंग वगैरह या कुछ भी और करना है कंप्यूटर रिलेटेड तो वो यहाँ पे उनको अवेलेबल मिल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। फैकल्टी की बात करूं तो फैकल्टी काफी अच्छी है यहाँ की, सारे पीएचडी होल्डर्स और काफी हाई क्वालिफाइड टीचर्स हैं। वाईफाई एनेबल्ड कैंपस है जिसकी स्पीड बहुत अच्छी आती है, तो वाईफाई रिगार्डिंग भी कोई प्रॉब्लम नहीं होएगी आपको। उसके अलावा रिसर्च सेंटर आपको मिल जाएगा जिसको यार ये बोलते हैं एशाइन, और इसकी फुल फॉर्म है पूरी association for harnessing innovation and entrepreneurship. तो ये यार इनका पूरा रिसर्च सेंटर है जहां पे आपको काफी सारी रिसर्च की अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, और साथ के साथ यार आपको इंक्यूबेशन सेल भी प्रोवाइड किया जाएगा ताकि आप अपने स्टार्टअप वगैरह को यार जो भी आप स्टार्टअप करोगे उसमें आपको हेल्प प्रोवाइड कर सकें। स्पोर्ट्स फैसिलिटीज पे आते हैं तो वहां पे अगर आप स्पोर्ट्स फैसिलिटीज देखो तो आपको फुटबॉल, क्रिकेट, Basketball, volleyball, table tennis, badminton और साथ के साथ जिम भी मिल जाएगा। तो स्पोर्ट्स में भी आपको ऑलमोस्ट सारे स्पोर्ट्स मिल जाएंगे यहाँ पे। कैंटीन्स की बात करूं तो कैंटीन्स अवेलेबल हैं, बट कैंपस के अंदर कैंटीन सिर्फ seven A M to seven P M he open रहती हैं, जिसके अंदर यार आपको लंच टाइमिंग में आपको कोई प्रॉपर गुजराती थाली वगैरह भी मिल जाएगी, तो अच्छा फूड आपको कैंटीन में भी मिल जाएगा। अगर मेस का खाना पसंद नहीं आ रहा है तो आप कैंटीन में जरूर जाके खा सकते हो। और इन सब चीजों के अलावा आपको हेल्थ सेंटर मिल जाएगा, बैंक मिल जाएगा, एटीएम मिल जाएगा और पोस्ट ऑफिस भी मिल जाएगा कैंपस के अंदर ही। तो ये सारी चीजें होगी आपकी Infrastructure के ऊपर, जो कि आपको बहुत सारी चीजें मिल रही हैं यार। तो काफी अच्छा इनका Infrastructure है। अब देख लेते हैं यार फी क्या चार्ज करते हैं ये इतने अच्छे Infrastructure की और जो भी यार ये सब प्रोवाइड करवाते हैं। तो इंस्टीट्यूशन फी सबसे पहले कवर करेंगे, 65,500 रहती है पर सेमेस्टर। इसके अलावा आपकी एक और फीस जाएगी 5,000 जो कि कॉशन मनी होती है, रिफंडेबल होती है। प्लस आपकी एक वन टाइम फीस जाती है जो आपको एडमिशन के वक्त देनी होती है, वो रहती है आपकी 14,000। तो ये आपकी प्रॉपर इंस्टीट्यूशन होगी कंप्लीट। और नेक्स्ट मूव ऑन करें अगर hostel फीस पे, तो आपकी मेस की फीस रहेगी 16,500 पर सेमेस्टर, प्लस कॉशन मनी जाएगी जो रिफंडेबल होती है वो रहेगी आपकी 2500, प्लस आपका यार जो भी रूम का रहता है टोटल जो hostel में रहने का खर्चा आएगा वो डिपेंड करता है आप कौन सा रूम लेते हो। बॉयज में यार सिर्फ डबल शेयरिंग अवेलेबल होता है तो वहां पे आपका लगेगा पर ईयर का 16,200। गर्ल्स में यार सिंगल शेयरिंग डबल शेयरिंग दोनों है, तो गर्ल्स में यार डबल शेयरिंग का रहता है 17,000 और सिंगल शेयरिंग का रहता है 20,000। और ये सब कुछ है यार पर ईयर पूरा। इसके अलावा स्कॉलरशिप की बात कर लेते हैं। स्कॉलरशिप में यार तीन तरह की स्कॉलरशिप है आपकी। 100% ट्यूशन फी वेवर रहता है S C, S T, P H students के लिए। फुल फी वेवर रहेगा ओबीसी और जनरल स्टूडेंट्स के लिए ट्यूशन फी में अगर उनकी फैमिली इनकम है यार 1 लाख से कम। 2/3 ऑफ ट्यूशन फी वेवर मिलेगा यार ओबीसी और जनरल स्टूडेंट को अगर उनकी फैमिली इनकम है 1 लाख से लेके 5 लाख के बीच में। तो ये तीन तरह के आपके स्कॉलरशिप मिल जाएंगे। अगर आप एलिजिबल हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगी। अब नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं यार hostel पे, जो कि बहुत ज्यादा यार काफी अच्छा hostel मान जाता है। और यहाँ के हॉस्टल्स को यार भवन बुलाया जाता है, जैसे आपके काफी और यार आईआईटीज वगैरह में बुलाया जाता है। तो इसमें यार टोटल आपके पास 9 हॉस्टल्स मिलेंगे, जिसके अंदर 8 बॉयज hostel है I think, और सिर्फ एक ही यार गर्ल्स hostel है। गर्ल्स बॉयज रेशियो की बात करूं यहाँ पे तो यार बहुत ज्यादा गर्ल्स बॉयज रेशियो रहेगा, तो नाइंसाफी यार होने वाली है, ऐसे ही होता आया है यार इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स में हम लड़कों के साथ। क्या कर सकते हैं, गर्ल्स बॉयज रेशियो रहेगा वन इज टू सिक्स, जो कि बहुत ज्यादा है। सिंगल और डबल शेयरिंग रूम्स मिल जाएंगे और रूम्स यहाँ के रहते हैं काफी ज्यादा स्पेशियस, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। बेसिक चीजें आपको मिल जाएंगी, कपबोर्ड, स्टडी टेबल वगैरह यार आपको मिल जाएगा रूम्स के अंदर। इसके अलावा कॉमन रूम्स आपको मिल जाएंगे जहां पे आपको टीवी मिल जाएगा और कुछ स्पोर्ट्स फैसिलिटी जैसे टेबल टेनिस, कैरम, चेस वगैरह यार मिल जाएगी आपको कॉमन रूम के अंदर ही। नेक्स्ट पॉइंट देखें तो कॉमन वॉशरूम्स होने वाले हैं जो यार प्रॉपर क्लीन किए जाते हैं डेली बेसिस पे, तो उसके रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट आपका स्टडी रूम्स अवेलेबल हैं जो 24/7 ओपन रहते हैं। कंप्यूटर लैब्स और छोटी सी यार लाइब्रेरी भी hostel के अंदर आपको मिल जाएगी, जहां पे आपको कुछ बुक्स वगैरह मिल जाएंगी। तो hostel के अंदर इतनी सारी फैसिलिटीज आपको मिलेंगी। लैन और वाईफाई की बात करूं तो सेम रहेगा स्पीड का यार जैसे आपका कैंपस के अंदर रहता है, और काफी अच्छी स्पीड भी आपको मिलेगी। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं मेस के ऊपर। तो मेस आपको बहुत सारी मेसेज है यार, और आपके पास चेंज करने का भी ऑप्शन रहता है। तो अगर आपको किसी एक मेस में खाना अच्छा नहीं लग रहा तो आप चेंज कर सकते हो। बाकी यार सारी मेस की ओवरऑल बात करूं तो फूड ओके ओके रहता है, ज्यादा अच्छा भी नहीं। मेनली यार गुजरात वगैरह साइड के स्टूडेंट्स को यार अच्छा ही लगता है। बाकी जो दूसरे रीजन से आते हैं उनके लिए थोड़ी प्रॉब्लम होती है, बट आप एडजस्ट इजीली कर लोगे। गर्ल्स की यार ज्यादा अच्छा मेस फूड होता है एज कंपेरेटिव टू बॉयज, तो ये चीज मैंने बहुत ज्यादा जगह पढ़ी है, कोरा वगैरह पे भी देखा तो वहां पे भी यार ये चीज मेंशन थी। नाइट कैंटीन्स भी आपको मिल जाएंगी, तो अगर आप यार रात को जागते हो, रात में यार काम करने की आदत है आपको, तो आपके लिए बहुत अच्छी चीज है। नेक्स्ट पॉइंट आपका कर्फ्यू टाइमिंग की बात करूं तो कर्फ्यू टाइमिंग रहने वाला है आपका 11 पीएम, जो कि बॉयज और गर्ल्स दोनों के लिए रहता है, बाकी यार सबको पता ही है। नेक्स्ट अब देख लेते हैं यार आपके फेस्ट कैसे होते हैं और क्लब्स कितने हैं, अटेंडेंस रूल क्या होने वाला है, तो ये चीजें कवर करते हैं। यहाँ पे यार एक मेन फेस्ट होता है स्पर्श, जो कि टेक्नो कल्चरल फेस्ट होता है और काफी अच्छा फेस्ट माना जाता है यार ये यहाँ का। क्लब्स की बात करूं तो बहुत सारे क्लब सोसाइटीज वगैरह आपको मिल जाएंगे, robotic club, Drishti, joy fest, Nirvana, Vedic science club, तो ऐसे यार बहुत सारे क्लब्स मिलेंगे आपको जिसमें आपका इंटरेस्ट है, आप जा सकते हो, एक्सप्लोर कर सकते हो, एक्सपोजर ले सकते हो उस क्लब का। और अगर आपको नहीं अच्छा लगता तो यार जो भी आपका और इंटरेस्टेड ग्रुप्स हैं काफी सारे, उसमें आप जाओ यार, एक्सप्लोर करो चीजों को और एंजॉय करो यार। कॉलेज लाइफ सही में एंजॉय करो, जितना आप एक्सप्लोर कर सकते हो वो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। अटेंडेंस रूल की बात करूं तो 75% अटेंडेंस रूल रहता है, जो कि थोड़ा स्ट्रिक्ट कह सकता हूं मैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आपकी यार अटेंडेंस कम रहती है तो आपके कुछ प्रोफेसर्स वगैरह या टीचर्स आपके ग्रेड भी कम कर देते हैं या फिर मार्क्स आपको कम देते हैं उस बेसिस पे। तो ये सारी चीजें हमने कवर करनी थी, सारे फैक्टर्स हमने कवर कर लिए हैं यार इस कॉलेज के ऊपर। और इसी बात पे यार जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दो अगर अभी तक नहीं दबाया। और अगर यहाँ तक वीडियो देख ली है तो यार लाइक कर दो जल्दी से जल्दी, सब्सक्राइब करने को बोल दिया आपको, और साथ के साथ यार बेल आइकन भी दबा देना ताकि जैसी मैं वीडियो डालूं आपके पास बेल नोटिफिकेशन आ जाए। इसके अलावा आप comment कर सकते हो अगर आपको कोई डाउट है यार इस कॉलेज के ऊपर, या फिर आप कोई और कॉलेज review चाहते हो या कोई टॉपिक चाहते हो जो मैं कवर करूं, तो वो आप मेंशन कर सकते हो comment सेक्शन में, और मैं जल्दी से जल्दी ट्राई करूंगा कि मैं वो टॉपिक भी कवर करूं।
इसके अलावा आप मेरे को Instagram, Twitter या फिर मेल भी कर सकते हो। तो ये तीन प्लेटफॉर्म्स पे मैं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हूँ। आप यहाँ पे यार मेरे को कांटेक्ट कर सकते हो, जल्दी से जल्दी रिप्लाई मैं यार कर दूंगा आप लोगों को। तो यही सब चीज़ें बतानी थी आपको। आपका भाई यार रहेगा यहाँ पे, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करो और कुछ नहीं, और जल्दी से जल्दी यार शेयर करो अपने दोस्तों को, ताकि हमारी फैमिली और ज़्यादा इंक्रीज होए और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के पास हमारा कंटेंट पहुंचे। मैं काफ़ी ज़्यादा अच्छी कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट देने की। तो चलते हैं यार, एंड करते हैं इस वीडियो को। Tata, see you, bye bye.